नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ लूसी और आप देख रहे हैं अपना channel Lucy's creation.
Hi friend, आज मैं लेके आया हूँ एक नया मेंबर को, जो है जुपिटर का कांची। बहुत टाइम से हम ऑनलाइन review देख देख के फाइनली हम अमेज़न से इसको मंगाया, जिसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। बहुत शानदार तरीके से अमेज़न ने इसको पैकिंग किया। तो चलो इसको हम unboxing करके आपको दिखाते हैं। इसके पीछे कांची के बारे में कुछ डिटेल्स नहीं दिया है, सिर्फ मेरा एड्रेस है। तो चलो देखते हैं unboxing करके। इसको काट लेते हैं पहले। चलो बॉक्स को निकलते हैं। ये देखिए सुंदर सा एक बॉक्स, जिसके ऊपर लिखा है जुपिटर आर लार्ज अर्न शेयर और साइड में लिखा है ये टू हंड्रेड फिफ्टी। यहाँ पे सीजर का नंबर दिया है, कितना इंच का, यह पीछे वाला पार्ट, और काफ़ी कुछ दिया ही नहीं है। तो चलो खुल के देखते हैं। ये देखो मिल गया मेरा कांची, बहुत अच्छा देखने में है और कवर किया है इसको मुंह को।
इसका हैंडल जो है कोटिंग किया है और बहुत ही हल्का है।
ये देखो इसके ऊपर ये कितना इंच का है उसका नंबर दिया है। और यह जो गोल्डन देख रहे हो ये पीतल का है।
मैं जब ऑनलाइन सर्च कर रही थी कांची के बारे में, तब बोल रहा था कि टेन इंच आपके लिए बेस्ट होगा अगर आप छोटा मोटा बुटीक का काम कर रहे हो तो। और इसका मटेरियल भी बहुत अच्छा होता है।
दो तीन अगर कटिंग करते हो दिन में तो टेन वाला कांची आपके लिए बेस्ट होगा।
इलेवन और ट्वेल्व के बारे में भी review देखा तो इलेवन के बारे में जो बोल रहा था कि उसका मटेरियल ज़्यादा अच्छा नहीं होता, अगर आप ज़्यादा कटिंग कर लोगे तो उसका मटेरियल बीच में से टूट जाता है शायद। तो और भी review देखा इलेवन के बारे में, कोई ज़्यादा काफ़ी डिटेल्स में नहीं दिया था ये review. लेकिन ट्वेल्व के बारे में बहुत लोगों ने review दिया, बोल रहा था कि अगर आप एक दिन में पचास या सौ का कटिंग करो तो ट्वेल्व उसके लिए अच्छा है, अगर छोटा मोटा बूटी का काम करो तो इसलिए टेन इंच का कांची आपके लिए बेस्ट होगा।
ये देखो ये है लाइलिन फीते जो बैग में यूज़ होता है।
बैग का हैंडल बनाने के लिए बहुत ही ठीक है। इसके साथ और भी एक फीते ऐड कर लेती हूँ, तो आपको कटिंग करके दिखाती हूँ। अगर ये काट जाए तो कपड़ा और भी आसानी से काट जाएगा। ये देखिए हम कटिंग करते थोड़ा सा प्रेशर लगा क्योंकि ये बहुत ही ठीक है और लाइलिन भी है। इसको हम खोल के दिखाते हैं। ये भी डबल लेयर में है, मानो एक का लेयर है आपका कपड़ा का थिकनेस, तो इसमें हम चार लेयर कटिंग कर लिया।
तो आप एक साथ दस लेयर कटिंग कर सकते हो मेरे हिसाब से, मैं जो कटिंग करके देखा।
जब कांची खरीदोगे तो जुपिटर आर ऐसा सिंबल देख के कांची खरीदना, क्योंकि कंपनी बहुत सारा है जिसमें जुपिटर लिखा हुआ है, शायद फेक भी हो सकता है। तो मैं अमेज़न से इसको परचेज़ किया। तो चलिए देखते हैं इसको बाद में काम करके कैसे लगता है।
अगर मेरे कांची अच्छा है तो प्लीज़ कमेंट करके बताना।